Sansad Adarsh Gram Yojana के शुभारंभ के इस शुभ अवसर पे मैं अपने मंत्रालय की ओर से माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, माननीय ग्रामीण विकास मंत्री नितिन गडकरी साहब, केंद्र सरकार के सभी सम्मानित मंत्रीगण जो आज इस समारोह में उपस्थित हैं, प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव, कैबिनेट सचिव, विभिन्न राज्यों से आए ग्रामीण विकास के माननीय मंत्रीगण, सभी माननीय संसद सदस्यगण, ग्रामीण विकास भारत सरकार के सचिव तथा अन्य विभागों के सचिव, विभिन्न राज्यों से आए हुए ग्रामीण विकास विभाग के सचिव, विभिन्न राज्यों के जिला कलेक्टर, जिलों से आए हुए जिला परिषद के सीईओ, बीडीओ, मुखिया, प्रधान, स्वयं सहायता समूहों के सदस्यगण, सरपंचों, यहाँ उपस्थित अन्य देवियों और सज्जनों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के अवसर पे लाल किला की प्राचीर से भाषण देते हुए हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इस कार्यक्रम की घोषणा की थी। उनकी इसी घोषणा के अनुरूप कार्यक्रम को स्वरूप दिया गया है, जिसकी शुरुआत हमें खुशी है कि आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी के हाथों होना है। हमें इस बात की भी प्रसन्नता है कि इस कार्यक्रम की शुरुआत आज हम देश की दूसरी आज़ादी की लड़ाई के महानायक लोकनायक जयप्रकाश नारायण के जन्म दिवस के अवसर पर कर रहे हैं। इसलिए <clears throat> सबसे प्रारंभ में मैं उस महानायक लोकनायक के चरणों में अपनी ओर से, भारत सरकार की ओर से, मंत्रालय की ओर से, आप सभी की ओर से श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ।
राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने कहा था, भारत की आत्मा गांव में बसती है। लेकिन हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि देश के गांव का जहां देश की आत्मा बसती है, समुचित विकास अभी तक नहीं हो पाया। गांव के लोगों का भी हक है, तमाम तरह की उपलब्ध सुविधाएं उनके लिए भी हों। शहरों में जैसी सुविधाएं लोगों के लिए होती हैं, वैसी सुविधाएं गांव को भी प्राप्त हो, यह उनका हक बनता है। लेकिन अब तक लोगों को वैसी सुविधाएं नहीं मिल पाई। गांव में <clears throat> सभी लोगों के लिए रहने का घर भी अभी तक उपलब्ध नहीं हो पाया। पीने के पानी का शुद्ध और साफ पानी का इंतजाम नहीं हो पाया। स्वास्थ्य और शिक्षा की अच्छी व्यवस्था नहीं हो पाई। सड़कों का निर्माण अपेक्षित तरीके से नहीं हो पाया। वहाँ देश की सबसे बड़ी ताकत युवाओं का बड़ा हिस्सा बसता है। हम सभी को <clears throat> अन्न उपलब्ध कराने वाला बड़ा वर्ग किसानों का गांव में ही बसता है, लेकिन गांव अभी तक बुनियादी सुविधाओं से भी वंचित है। इसी को ध्यान में रखते हुए हमारे प्रधानमंत्री जी के विजन के अनुरूप इस कार्यक्रम को स्वरूप देने का काम किया गया है। यूं तो गांव में सुविधाएं आएं, इसकी कोशिश पहले भी की गई है, लेकिन विभिन्न विभागों जिनकी भूमिका गांव की सुविधाएं उपलब्ध कराने में होती हैं, उनके बीच तालमेल का अभाव अब तक दिखता रहा है। विकास के जो विभिन्न घटक हैं, उनके बीच भी समुचित तरीके से तालमेल अभी तक नहीं दिखा है। इस योजना के माध्यम से इनके बीच तालमेल का प्रयास किया गया है। आदर्श Sansad Adarsh Gram Yojana के प्रारंभ में 2016 तक एक गांव को इस योजना के तहत लेकर वहां काम पूरा करना है। 2019 तक तीन ग्राम पंचायतों तक इस काम को विस्तार देना है और आगे आने वर्षों आने वाले वर्षों में इस काम को और गति देने का काम करना है।
इस योजना के कार्यान्वयन में सभी की भागीदारी अपेक्षित है। जन भागीदारी के बगैर संभव नहीं है योजना का सफलतापूर्वक शत प्रतिशत कार्यान्वयन। इसलिए आज के इस कार्यक्रम में भी देश भर से ग्रामीण स्तरों पे काम करने वाले जो पंचायतों के प्रतिनिधि हैं, उनको भी आमंत्रित किया गया है। हमें खुशी है कि प्राथमिक इकाई के भी जनप्रतिनिधि यहाँ आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं। वहीं दूसरी ओर देश की सबसे बड़ी पंचायत के सदस्य माननीय संसद सदस्यगण भी यहाँ बड़ी संख्या में उपस्थित हैं। हम अपने मंत्रालय की ओर से आप सभी लोगों से निवेदन करते हैं, अपेक्षा करते हैं कि सभी लोगों की सक्रिय भागीदारी इस कार्यक्रम के कार्यान्वयन में होनी चाहिए। विशेष करके मैं माननीय संसद के सदस्यों से अपील करना चाहता हूं, आग्रह करना चाहता हूं कि आपकी जो नेतृत्व क्षमता है, आपकी जो ऊर्जा है, लोगों के साथ काम करने का जो आपका अनुभव है, इन तमाम चीज़ों का लाभ निश्चित रूप से मंत्रालय को, विभाग को प्राप्त होगा और आपकी सक्रिय भागीदारी के बल पे इस योजना को नीचे तक उतारने में हमको सफलता मिल पाएगी। सबसे अधिक आप ही की भूमिका है, इसलिए आपसे आग्रह है कि जो प्रथम चरण में 2016 तक एक ग्राम पंचायत में इस काम को पूरा करना है, उस ग्राम पंचायत का चयन आप सबसे पहले अविलंब करने की कृपा करें और इस काम को आगे बढ़ाने में आप अपना सहयोग दें। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोगों का सहयोग निश्चित रूप से मिलेगा। तुरंत ही तमाम जो माननीय संसद के सदस्यगण हैं और इस काम में जुड़े हुए दूसरे अधिकारी होंगे, सब लोगों के बीच ओरिएंटेशन का भी कार्यक्रम मंत्रालय की ओर से चलाया जाने वाला है। इसका भी, इसकी भी मैं सूचना आपको देना चाहता हूं। तो इस तरह से मंत्रालय के माध्यम से, विभाग के माध्यम से अपने प्रधानमंत्री जी के कुशल नेतृत्व में इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का काम करना है। आप सभी से सहयोग की अपेक्षा है। हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों के सहयोग से इस कार्यक्रम को नीचे तक उतारने में, गांव में शहरों जैसी सुविधाएं उपलब्ध कराने में हमको सफलता मिलेगी। अंत में इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी का फिर से एक बार इस समारोह में, इस कार्यक्रम में मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। धन्यवाद।